आपके लिए masala paratha की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि क्रिस्पी बनेगा और आसानी तरीके से बनेगा। और सबसे ख़ास बात यह है कि इसमें हम लेयर भी बनाएंगे, यानी कि जैसा lachha paratha होता है ना, उस तरीके से भी ये होगा और मसाले के साथ होगा, जिसके साथ किसी सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एकदम आसान तरीके से बनाएंगे। चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को झटपट से। यहाँ पर मैंने आटा लिया है, एक कप आटा है, उसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे। नमक ध्यान से डालना, ज़्यादा नमक नहीं डालना है आपको। इसके बाद इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। एक कप अगर आटा है ना आपका, कोई भी कटोरी ले लें, एक कटोरी आटा है उससे तो दो चम्मच घी डालना है, उसमें ज़्यादा घी नहीं डालना है। इसमें थोड़े थोड़े करके सभी मसाले डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच यहाँ पर मैं जीरा पाउडर डाल रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ पर Garam masala डालेंगे। Garam masala आपको पसंद नहीं है तो नहीं डालें, बिना Garam masala के भी अच्छे बनेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है, इसी से हमारा जो paratha है वो क्रिस्पी बनेगा। अगर आप घी में paratha बनाते हैं तो वो paratha क्रिस्पी बनता है, घी नहीं है तो यहाँ पर तेल भी डाल सकते हैं। उसके बाद पानी के साथ आटे का डो तैयार करेंगे, जैसे नॉर्मली आटा बनाते हैं उस तरीके से करेंगे। यहाँ पर आटे को ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है, हल्का सा टाइट रखना है, इससे हमारा जो paratha है वो क्रिस्पी बनेगा। ये दो बातें ध्यान रखनी है आपको, इससे हमारा जो paratha है वो क्रिस्पी बनेगा। तो आटे की कंसिस्टेंसी यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, इतना ही सॉफ्ट आटा होना चाहिए, इससे ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है आटे को। अब छोटे बड़े जिस भी साइज़ में आपको बनाना है उतना डो ले लें। यहाँ पर मैं नॉर्मल मीडियम साइज़ का बना रही हूँ। ये देखिए, ये इतने बड़े बड़े, जितना जैसे रोटी होता है ना उतना बड़ा बड़ा मैं इसका बना रही हूँ। चलिए फटाफट से मैं बेल के दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर दो तरीके से parathe बनाए हैं, जो आपको आसान लगे, इजी लगे, उस तरीके से आप parathe बना सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे रोटी बेलते हैं वैसे इसको बेल लेंगे, हल्का सा सूखा आटा लगा के इसको इस तरीके से बेल लेंगे, नॉर्मल जैसे रोटी बेलते हैं। ये मैं इजी वाला तरीका दिखा रही हूँ आपको। उसके बाद जो मैं दिखाऊंगी ये इससे थोड़ा सा अलग है, तो उसको बाद में देखेंगे, पहले इसको देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने रोटी को बेल लिया है। अब क्या करेंगे, ये भी ज़रूरी पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। इसके ऊपर घी लगाना है, इसी से हमारे parathe का लेयर बनेगा। उसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे इस तरीके से, इसको अच्छे से ऐसे पूरे रोटी पर फैला देंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं कैसे इसको मोड़ रही हूँ, ऐसे जैसे पेपर का फैन बनाते हैं ना उस तरीके से इसको इस तरीके से मोड़ते जाना है। बस इस तरीके से करके, और एक साइड से इसको अच्छे से सेट कर लें। एक साइड से ऐसे मोड़ना शुरू करेंगे, उसके बाद जो इसका दूसरा साइड है उसको ऐसे ऊपर मिला के ऐसे दबा देंगे। इसको दबाना ज़रूरी होता है, नहीं तो आपका paratha खुल जाएगा जब उसको बेलेंगे तो। अब इसके ऊपर फिर से हल्का सा आटा लगाएंगे और इसको बेल लेंगे। जब इसको आप बेलते हैं, जैसे रोटी बेलते हैं ना, उसे थोड़ा सा इसको थिक रखना है, थोड़ा सा मोटा रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो ये देखिए एक paratha हमारे बेल के तैयार है। इसको अलग रखेंगे, दूसरा फटाफट से बनाते हैं। तो रोटी बेल लेना है, उसके ऊपर घी लगाना है और उसके ऊपर सूखा आटा लगाना है, जो बहुत ज़रूरी है लेयर के लिए।
उसके बाद इसको अच्छे से रोटी के ऊपर ऐसे स्प्रेड करेंगे और यहाँ पर एक चाकू से देखिए मैं कैसे काट रही हूँ, इस तरीके से काटना है। रोटी का जो एंड है उसको नहीं काटना है, बस बीच में उसको कट लगाना है। ध्यान से देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। एंड तक नहीं ले जाना है, दोनों साइड से रोटी का एंड है वो जुड़ा हुआ रहेगा। उसके बाद इसको इस तरीके से समेट के एक जगह करेंगे और फिर जैसे हमने पहले वाले रोटी को बेला है उसी तरीके से इसको बेल लेंगे। ऐसे इकट्ठा कर लेना है। उसके बाद एक साइड से अच्छे से दबा लेना है। उसके बाद एक साइड से ऐसे मोड़ना शुरू करेंगे। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ इसको, ऐसे मोड़ना है। और जो दूसरे साइड का एंड है उसको आप चाहे तो ऐसे ऊपर से डाल के दबा दें या चाहे तो नीचे से इस तरीके से लॉक कर दें। दोनों में से किसी भी तरीके से बस आपको ध्यान ही रखना है कि एंड को आपको लॉक करना है, इससे parathe हमारे खुलेंगे नहीं। अब सूखा आटा हल्का सा लगा के जैसे रोटी बेलते हैं वैसे बेल लेंगे। बस रोटी से इसको थोड़ा सा मोटा रखना है, इतना ध्यान रखना है आपको। तो ऐसे हमने parathe बेल लिए हैं। चलिए फटाफट से एक दो parathe आपको सेक कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर तवे को अच्छे से गर्म करेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा घी लगाएंगे। आप चाहें यहाँ पर parathe को पहले सेक लें, उसके बाद घी लगाएं। मैंने यहाँ पर घी थोड़ा सा ज़्यादा यूज किया है, तो मैंने पहले भी घी डाला, paratha डाला। अब थोड़ी देर बाद इसको पलट देंगे, उसके बाद फिर से ऊपर से घी लगाएंगे। अगर आपको घी कम पसंद है तो कम यूज करें, घी ज़्यादा पसंद है तो parathe में घी का स्वाद बढ़िया आता है, इसलिए मैंने घी थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। और घी डालने से हमारा जो paratha है वो क्रिस्पी भी बनता है। दो बातें हैं इसमें। ऐसा कलर दिखने लगा ना, देखिए ब्राउन दिखने लगा, इसका मतलब paratha हमारा अंदर से अच्छे से पक गया है। आँच को मीडियम पे करके रखना है, parathe को दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी करके सेक लेना है। मैंने इसी तरीके से सभी parathe को सेक लिया है। इस parathe के साथ वैसे तो ज़्यादा सब्जी का ज़रूरत नहीं पड़ता है, लेकिन आप इसको चिकन या आलू की सब्जी के साथ खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। masala paratha है तो मैं इसके ऊपर से थोड़ा सा ऐसे चिली फ्लेक्स डाल देती हूँ, जिससे कि दिखे कि मसाला है इसमें। और इसको आप चाय के साथ ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा चाय के साथ ये paratha. अगर आपने अभी तक इस तरीके से paratha नहीं बनाया है तो एक बार मेरे कहने पर बनाइएगा, आप इसका फ़ैन हो जाएंगे। मसाले के साथ साथ lachha paratha लेयर बहुत ही अच्छा खिल कर आता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।